नए स्वरूप में ब्रिक्स विश्वकी 40 प्रतिशत मानोता और लगबद 30 प्रतिशत अर्थिववस्ता का प्रतिनिदीत्व करता है पिछले लगबद दो दस्वकों में ब्रिक्स ने अनेक उपलबजियां हासिल की है मुझे विश्वास है कि आने वाले समय में यह संगठन वैश्विक चुनवतियों का सामना करने के लिए और अधिक प्रभावी माध्यम बन करके उपहे गया भारत ब्रिश्क के अंतरगत सहयोग बढ़ाने के लिए पूरी तरह से पतिवद्ध है हमारी विविद्धता और मल्टिक पॉलरिटी में हमारा द्रट विश्वास हमारी ताकत है हमारी यही ताकत और मानवता में साज़ा विश्वास हमारी भावी पीड़ी के समरुद्ध और ससक्त भविश्व को सार्थक रूप देने में सही होग होगा हमारा मानना है कि भारत और चीन के समंधों का महत्वर केवल हमारे लोगों के लिए ही नहीं लेकिन वैश्विक्षान्ति, स्थीर्दा और प्रगति के लिए भी हमारे समन बहुत एहम है mutual trust, mutual respect और mutual sensitivity हमारे समंधों का आधार बने रहना चाहिए